Hi guys, welcome back to my channel foods for you. आज मैं आपके साथ मेदु वड़ा की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ और उसके साथ ही मैं आपके साथ शेयर करूँगी बहुत सारी टिप्स जिससे आपका मेदु वड़ा बिल्कुल परफेक्ट मार्केट जैसा बनेगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल को ज़रूर प्रेस करिएगा। आप मुझे facebook और instagram पे फॉलो भी कर सकते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
अगर आप मार्केट जैसा रिंग शेप मेदु वड़ा घर पे नहीं बना पाते हैं या ऊपर से बिल्कुल क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट मेदु वड़ा बनाने में कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आज की मेरी ये वीडियो आपकी बहुत हेल्प करने वाली है। खाने में तो लाजवाब लगते ही हैं, बनाना भी बहुत आसान है। तो सारे टिप्स के लिए वीडियो को पूरा देखिएगा। इसे बनाने के लिए धुली हुई उड़द की दाल ली है, ये एक कप दाल है। इसे हमें अच्छे तरीके से धो के और सोक करके रखना है। चार से पाँच घंटे के लिए इसे सोक किया था। देखिए ये हाथों से दबाने पे टूटने लगा है, ये अच्छी तरीके से सोक हो चुका है। अब इसे पीस लेते हैं। मिक्सर जार में सारा दाल डाल लीजिए। देखिए मैंने बहुत ज़्यादा पानी नहीं यूज़ किया था। मेदु वड़ा बनाने के लिए बैटर जो है थिक होना चाहिए, इसलिए हम पानी का यूज़ बहुत कम करेंगे, थोड़ा-थोड़ा पानी यूज़ करेंगे। देखिए इस तरीके का थिक बैटर होना चाहिए। अगर आप ज़्यादा पानी यूज़ करेंगे तो बैटर पतला हो जाएगा और आपका मेदु वड़ा ढंग से नहीं बन पाएगा। तो बैटर को बिल्कुल इतना ही थिक रखना है। इसे मैंने बोल में निकाल लिया है। अब इसमें ऐड करेंगे मसाले, जीरा पाउडर जिसे मैंने दरदरा पीस रखा है, ये है काली मिर्च, इसे भी मैंने क्रश कर लिया था, कटी हुई अदरक, कटी हुई हरी मिर्च और कटा हुआ हरा धनिया। अगर आप प्याज खाते हैं तो आप इसमें कटी हुई प्याज भी ऐड कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। थिक बैटर बनाने से ही मेदु वड़ा का परफेक्ट शेप आ पाएगा और नमक भी हम इसमें लास्ट में ऐड करेंगे, क्यों वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी। मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार ऐड कर लीजिएगा और इसे अब हम हाथों से फेंटेंगे। फेंटने का प्रोसेस बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। अगर आप अच्छे से फेंटेंगे नहीं तो जो मेदु वड़ा है वो बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं बनेंगे। नमक को हम लास्ट में ऐड इसलिए करेंगे क्योंकि नमक ऐड करने के बाद बैटर थोड़ा पतला होने लगता है, इसलिए हमने नमक बाद में ऐड किया था। फेंटने से मेदु वड़ा अंदर से सॉफ्ट और जालीदार बनेंगे, इसलिए ये प्रोसेस स्किप नहीं करना है। देखिए ये अच्छे से फिट चुका है। इसे चेक करने के लिए अब एक बोल में पानी ले लीजिए और ये बैटर इसमें डाल के देखिए। अगर बैटर फ्लोट कर रहा है तो यानी परफेक्ट बैटर बीट हो चुका है। तो आपका बैटर अब बिल्कुल तैयार है मेदु वड़ा बनाने के लिए।
अब मेंदु वड़ा का रिंग शेप कैसे बनाना है उसके लिए आपको हथेलियों को अच्छे तरीके से गीला कर लेना है। एक्स्ट्रा पानी हाथ में नहीं होना चाहिए। बैटर को हाथ में ले लीजिए और इस तरीके से राउंड शेप देने की कोशिश कीजिए। देखिए मैंने बैटर ले लिया है और इस तरीके से आप राउंड शेप देने की कोशिश करिए और थंब को गीला करिए और थंब की हेल्प से आप इसमें छेद बना लीजिए। देखिए यही शेप आपको तैयार करना है। इस प्रोसेस को अगेन अगेन करेंगे। जब भी आप मेंदु वड़ा बनाएंगे तो आप इसको दोबारा करिए, हाथों को गीला करिए और अंगूठे से इसमें छेद कर लीजिए। इसे बनाने के लिए पैन में ऑयल गरम कर लीजिए और जब ऑयल गरम हो जाए तब इसमें आप इसे डाल लीजिए। हाथों में पानी लगाने की वजह से ये इजीली रिमूव हो जाएगा और तेल में आ जाएगा। देखिए ये प्रोसेस करते वक्त आपको हाथों में पानी ज़रूर लगाना है। हर बार बनाते हुए आप हाथों में पानी ज़रूर लगाइए जिससे कि ये इजीली रिमूव होके तेल में आ जाएगा। ये प्रोसेस बहुत ही आसान है। अगर आप सारे टिप्स को फॉलो करेंगे तो आप इसे बहुत ही आसानी से बना पाएंगे। आप देख सकते हैं ऑयल में डालने के बाद इन्होंने परफेक्ट रिंग शेप ले लिया है। अब इसे आप गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लीजिए। देखिए फ्राई होने के बाद ये परफेक्ट शेप में तैयार हो गए हैं। अब इन्हें निकाल लेते हैं। आप इसे सांभर चटनी किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। ये अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार होते हैं। ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाले मेंदु वड़ा तैयार हो गए हैं। आप इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर ज़रूर कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। सांभर और चटनी की रेसिपी मैं पहले भी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ, उनका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। आप इस रेसिपी को एंजॉय कीजिए और फिर मिलती हूँ मैं आपको नई रेसिपी के साथ। Bye guys.